हेलो एवरीवन, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल BHU वाले द Historika पर। तो दोस्तों, बात क्या है ना कि CUET PG का जो एग्ज़ाम डेट है वह एनटीए के द्वारा 5 से 17 जून जो है वह रखा गया है। यानी कि 5 से 17 जून के बीच में CUET PG का एग्ज़ाम होना है। और एनटीए के द्वारा अभी कुछ दिन पहले सिटी इंटीमेशन स्लिप जो था वह CUET PG के बच्चों के लिए जारी किया गया था, जिसका एग्ज़ाम 5 से 8 जून के बीच में होना था। लेकिन आज यानी कि 3 जून को बहुत सारे बच्चों का एडमिट कार्ड भी आ गया है, लेकिन बहुत सारे लोगों का एडमिट कार्ड नहीं आया है। तो एनटीए की तरफ से एक बहुत बड़ी सूचना आ रही है निकल के, जिससे कि आप लोग बार-बार पूछ रहे हो कि क्या जो एग्ज़ाम है वह पोस्टपोन्ड हो गया है या फिर एग्ज़ाम मेरा जो जिस डेट पे होना था उस डेट पे नहीं होगा। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आप लोगों को हम इस वीडियो में बताएंगे कि आखिर बात क्या है, क्या सच में आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वह कैंसिल हो गया है या निर्धारित डेट पे एग्ज़ाम नहीं होगा, आखिर मामला क्या है। तो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं कि यह जो नोटिस है, यह जो नोटिस है 3 जून की नोटिस है, एनटीए के द्वारा जारी किया गया है। और इसमें एनटीए ने साफ-साफ कहा है कि CUET PG का जो एग्ज़ाम है यह 5 से 17 जून के बीच में होगा। तो देखिए भाई, अगर आपको CUET PG देना है, पीजी का एग्ज़ाम देना है, तो आपका एग्ज़ाम 5 से 17 जून के बीच में ही होना है। तो अब बात क्या है हम लोग आगे देखते हैं। और आपका जो एग्ज़ाम है यह 3 शिफ्ट में होगा, क्योंकि पिछले साल जो एग्ज़ाम था वह 2 शिफ्ट में हो रहा था, लेकिन इस बार 3 शिफ्ट में होगा, एक सुबह, एक दोपहर और एक शाम वाली शिफ्ट, यानी कि यह 3 शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम हो रहा है CUET PG का। आप लोग यहाँ देख सकते हैं सारी चीज़ें साफ-साफ लिखी गई हैं। पहले समझिएगा अच्छे से सारी बातों को, फिर आपको कुछ समझ में ना आए तो कमेंट कीजिएगा। यानी कि किसी का एग्ज़ाम जो है ना 17 के बाद नहीं जाने वाला है अभी तक के सूचना के अनुसार। जिन भी बच्चों का एग्ज़ाम है वह 5 से 17 जून के बीच में ही होगा। तो अब बात क्या है, तो देखिए आज क्या है ना कि जिन भी बच्चों का एग्ज़ाम 5 से 8 जून के बीच में होना था उनका एडमिट कार्ड एनटीए के द्वारा जारी कर दिया गया है। लेकिन बहुत सारे बच्चे जो हैं जिनका एडमिट कार्ड अभी तक जारी नहीं किया गया था, और सुबह जैसे कि सुबह में एडमिट कार्ड आया तो बच्चों ने मैसेज करना शुरू कर दिया कि अभी तक मेरा एडमिट कार्ड नहीं शो हो रहा है, क्या करें, कैसे पता करें, मेरा एग्ज़ाम 5 को ही है लेकिन अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया। तो इस तरह से बहुत सारे बच्चों का कमेंट आया हुआ था, आप लोग भी देख सकते हैं जाकर। तो अगर आप लोगों का भी एडमिट कार्ड नहीं आया है तो आप लोगों के लिए भी यह सूचना बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जिन बच्चों का एडमिट कार्ड आ गया है उन लो-, लोगों के लिए सबसे महत्वपूर्ण सूचना यही है कि अगर आपका एडमिट कार्ड आ गया है 5 से 8 के बीच में, अगर आपका एग्ज़ाम है 5 जून से 8 जून के बीच में, 5 जून से 8 जून के बीच में आपका एग्ज़ाम है और आपका एडमिट कार्ड आ गया है तो आपका एग्ज़ाम जो है वह पोस्टपोन नहीं होगा। यानी कि आपका जो एग्ज़ाम है वह अपने निर्धारित समय पर होगा, वह एग्ज़ाम जो है आगे नहीं बढ़ेगा। जैसे कि जिनका भी एडमिट कार्ड आ चुका है वो सारे बच्चे क्लियर हो जाएं कि आपका एग्ज़ाम जो है वह निर्धारित डेट पे होगा, जितने तारीख का आपका एडमिट कार्ड आया है, जिस शिफ्ट का आया है। तो अब यह नोटिस क्या है, तो देखिए भाई, बहुत सारे बच्चों का एडमिट कार्ड नहीं आया है जिनका एग्ज़ाम पाँच से आठ जून के बीच में है उनका भी। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इसी कंडीशन में एनटीए ने क्या कहा है कि जिन भी बच्चों का एडमिट कार्ड हमने जारी नहीं किया है उनका हम क्या करेंगे, किसी दूसरे दिन, यानी कि किसी दूसरे दिन हम किसी दूसरे शिफ्ट में उनका पुनः एग्ज़ाम कराएंगे, ठीक है। यानी कि जिन बच्चों का एडमिट कार्ड नहीं आया है उनका फिर से क्या होगा, किसी दूसरे दिन एग्ज़ाम होगा। यानी कि पाँच से आठ जून के बीच वाले जितने भी बच्चे हैं जिनका एडमिट कार्ड नहीं आया है उनका एडमिट कार्ड आएगा, लेकिन उनका अब जो एग्ज़ाम होगा वह आठ जून के बाद होगा। ध्यान से सुनिएगा, जिनका भी एडमिट कार्ड अभी नहीं आया है उनका एग्ज़ाम आठ जून के बाद होगा और सत्रह जून से पहले होगा, इतना ध्यान रखना है। अब समस्या क्या है आप लोगों के साथ, जिन भी बच्चों का एडमिट कार्ड आ गया है उनका तो भाई अच्छा है। अच्छा कैसे है कि आप लोग पहले पहले पेपर देकर निकल जाएंगे। अगर दोबारा से पेपर होता है, उसी पेपर कोड का दोबारा से पेपर होता है, तो जो क्वेश्चन पेपर है ना वह काफ़ी टफ बन जाता है। पिछले साल बहुत सारे कोर्स का ऐसे ही हुआ था। तो आप लोगों का अगर एडमिट कार्ड आ गया है किसी भी कोर्स का, जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि लगभग साठ कोर्स हैं जिनका एग्ज़ाम फिर से होगा। English, math, BEd, political, zoology, मतलब यहाँ देख सकते हैं हिस्ट्री वगैरह में भी बहुत सारे बच्चों का एडमिट कार्ड जो है वह नहीं आया है, तो इनका भी एग्ज़ाम जो है वह फिर से कराएगा किसी दूसरे डेट को। तो इतने सारे कोर्स हैं जिनका एग्ज़ाम एनटीए फिर से कराने वाला है। तो अगर आपका पहले राउंड में एडमिट कार्ड नहीं आ रहा है, दूसरे राउंड में एडमिट कार्ड आ रहा है, तो फिर आपको थोड़ा और मेहनत करना होगा। हो सकता है कि आपको थोड़ा सा टफ पेपर आ जाए, क्योंकि एक बार तो पेपर आ चुका होता है। तो ये लोग क्या करेंगे कि बच्चों को पता चल जाएगा कि पैटर्न क्या है, तो ये लोग तुरंत पैटर्न चेंज कर देंगे, जिससे कि आप लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो यही खबर है, यानी कि जिसका एडमिट कार्ड आया है उसका एग्ज़ाम उसके निर्धारित डेट पर ही होगा, जिसका एडमिट कार्ड नहीं आया है उसका एग्ज़ाम कब होगा, आठ जून के बाद और सत्रह जून से पहले होगा, और उसको लेकर एनटीए जल्द ही सूचना जो है आप लोगों को दे देगी। तो यही अपडेट है। तो हर किसी को खुश होने की ज़रूरत नहीं है, या खुशी से ज़्यादा दुख करने वाला खबर है, यानी कि खुशी से ज़्यादा दुखी करने वाला खबर है यह, तो इसलिए ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपका एडमिट कार्ड नहीं आया है तो आप फिर इंतज़ार कीजिए, आठ जून के बाद आपका एग्ज़ाम होगा। बाकी कोई भी डाउट हो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं कमेंट, हम कोशिश करेंगे आपके प्रश्नों का उत्तर देने का। ऐसे ही मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।